नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं वो वीडियो है निवरा अहमद का और इसका टाइटल है Sri Lanka announces visa free entry for Indians. तो बिल्कुल ये बात सही है कि श्रीलंका ने अनाउंस कर दिया है कि अब भारतीयों को श्रीलंका जाने में वीजा की जरूरत नहीं है, वीजा फ्री एंट्री हो जाएगी। और आप सब ये भी जानते हैं कि श्रीलंका जब मुश्किल हालात में था, वो दिवालिया हो गया, उसके बाद भारत ने किस कदर श्रीलंका की मदद की है। और श्रीलंका की तरफ से लगातार ये बातें कही जा रही हैं कि भाई भारत अगर नहीं होता तो हम बड़ी मुश्किल में होते, भारत ने बहुत मदद की है हमारी, हमारे मुश्किल वक्त में भारत हमारे साथ खड़ा रहा है। तो उसके एवज में मुझे लगता है कि यह किया गया है कि वीजा फ्री एंट्री इंडियंस को श्रीलंका में हो गई है। अब चलिए देखते हैं कि इस पर पाकिस्तानी जनता क्या कह रही है, क्योंकि यह देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि भारत के संबंध अपने पड़ोसियों से लगातार अच्छे हो रहे हैं और पाकिस्तान से लगातार खराब हो रहे हैं। चलिए देखते हैं।
हम बात करने वाले हैं, बहुत ही इम्पोर्टेंट न्यूज़ हमारे सामने आ रही है कि श्रीलंका की कैबिनेट ने अप्रूवल दे दिया है कि भारतीयों को वीज़ा फ्री एंट्री दे दी जाएगी श्रीलंका के अंदर, यानी वीज़ा तो होगा लेकिन उसके चार्जेस नहीं होंगे। अगर इससे पहले की बात करें तो अभी तक भारतीयों की 57 टू 59 कंट्रीज़ में वीज़ा फ्री एंट्री हो रही है। पाकिस्तान की बात करते हैं तो पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानियों के लिए दुनिया भर के ममालिक वीज़ा तंग कर रहे हैं। कोई पाकिस्तान के शहरों को बैन कर रहा है तो कोई पाकिस्तानियों को डिपोर्ट कर रहा है, वापस भिजवा रहा है, गेट आउट पाकिस्तानियों के ट्रेंड लगा रहा है। इसी में भारतीय उभरते हुए हर मुल्क में हमें नज़र आ रहे हैं। क्यों ऐसा क्यों है और श्रीलंका ने जो कदम उठाया है इससे श्रीलंका की इकॉनमी को कितना सपोर्ट मिलने वाला है, आए जानते हैं पाकिस्तानी अवाम से और मिलते हैं वीडियो के एंड में।
हम और भारत में बहुत फ़र्क है।
क्यों,
1.5 करोड़ की आबादी है, 1.5 करोड़ की आबादी, ये 24 करोड़ की आबादी है। इसका हशर देखो, उनका हशर।
150 करोड़ मतलब 140 करोड़, 1.5 करोड़ नहीं, शायद मेरे सुनने में तो कोई गलती नहीं हुई है ना, 1.5 करोड़ नहीं 140 करोड़।
क्या हशर है?
उधर गरीबों के लिए हर चीज़ सस्ती है, इधर गरीबों के लिए क्या है?
हम तो कहते हैं वहाँ पर बड़ी गुर्बत है, वहाँ पर फाके कर रहे हैं लोग।
कुछ भी नहीं है, इनसे ज़्यादा गुर्बत नहीं है उधर, वो फिर भी पूरी कर रहे हैं।
अच्छा,
इधर देख लो,
क्या उनका गरीब यहाँ के गरीब से ज़्यादा खुशहाल है?
बहुत खुशहाल है।
क्या खुशहाल है?
हमारा देख लो, 20-18 घंटे काम करते 20,000 तनख्वाह लेते हैं। देखो बिजली के बिल कितना आता है, गैस के कितना आता है, उधर जाकर गरीबों का बिल चेक करें। 1.5 करोड़ की आबादी है, ये 24 करोड़ की आबादी है, चेक करो फ़र्क है या।
अब देखिए ये बात तो बिल्कुल सही फर्क है। और गैस का इन्होंने नाम लिया है, गैस का जिक्र किया है, तो पाकिस्तान में अभी 2 दिन पहले ही गैस की कीमतें फिर से बढ़ा दी गई हैं, 193% ऐसी खबर आई है। हो सकता है वो आम आदमी के लिए ना हो, कुछ आम आदमी पर बढ़ाया हो, कुछ बिजनेस के लिए बढ़ाया हो, कमर्शियल बढ़ाया हो, लेकिन ओवरऑल जो बात है वो 193% गैस की कीमत बढ़ गई है। तो जाहिर सी बात है कि आम आदमी उसमें पिसेगा, चीज़ें महंगी होंगी, खाना बनाना महंगा होगा, खाना खाना महंगा होगा, तो कमर तो टूटनी ही है आम आदमी की।
है या नहीं है?
फर्क तो है, क्यों तरक्की कर गया, उनकी इज्जत क्यों करता है? वही जो हम पर बैन लगाते हैं वो उनको खुशामदीद क्यों करते हैं?
क्योंकि उनके बड़े सियासतदान करप्ट नहीं है, हमारे करप्ट लोग हैं, करप्ट लोग हैं हमारे, वो करप्ट नहीं है ना।
उनके लोग करप्ट हैं? उनके लोग करप्ट हैं?
नहीं,
नहीं है। उनके लोग कैसे?
वो मुल्क का सोचते हैं, यहाँ पे मुल्क का नहीं सोचते।
हाँ,
अच्छा, वो मुल्क का क्या सोचते हैं?
उधर महंगाई है।
पॉलिसियां तो हम भी बनाते हैं यहाँ पर बड़ी ज़्यादा।
वो हम 6 महीने के लिए बनाते हैं, उसके बाद बंद।
मेरी
हाँ जी,
आपको पता है इंडिया की करेंसी हमारा करेंसी का कितना फ़र्क है?
आप बताएं। हाँ, कितना फ़र्क है?
210 रुपये का उनका, हमारा 100 ट्रिपल कर लें।
अच्छा, और ट्रिपल कर लें आप तो।
किस तरह है ये, क्यों है?
क्यों है?
हमें पेट्रोल महंगा मिल रहा है, हमें बिजली महंगी मिल रही है, इसी वजह से वो
वो तो चांद पर पहुंच गए हैं।
चाँद पे इसीलिए पहुँचे हैं ना।
आप ना सिर्फ ये हमारे करप्ट लोगों को साइड पे करके ना इंडिया के सियासतदानों को 1 साल के लिए हुकूमत दे दें, या पाकिस्तान ऊपर तक जाएगी,
इंडिया के साइंसदानों को, इंडिया के साइंसदानों को
यकीन जाना। मैं आपको बता रहा हूँ, सही कह रहा हूँ। हर फील्ड में जाएँ 2 करप्ट ज़रूर नज़र आएंगे आपको पाकिस्तान में।
इंडिया के हुक्मरानों को दे दें ये,
मैं आपको बता रहा हूँ, 1 साल के लिए दे दें। अंग्रेज़ों के लिए, अंग्रेज़ भी आए थे ना इधर, हैं आए थे ना, दिए थे ना आप लोगों ने, इसलिए इनको भी हर घर के अंदर 2 करप्ट ज़रूर होंगे इधर, हर घर में 2 चोर ज़रूर नज़र आएंगे आपको।
तो वो किस तरह से हमारे पाकिस्तान को बेहतर बना सकते हैं?
ऐसा बेहतर इन्होंने नहीं बनाया, देख लो आपके सामने 30 साल से हम तो इनकी गुलामी कर रहे हैं, और क्या बहुत बेहतर कर लेंगे।
आपने जो बात नहीं, वो कैसे बेहतर करेंगे, मैं ये जानना। फॉर एग्जाम्पल, मिसाल के तौर पर,
मिसाल के तौर पर देख लेना, कोई काम के लिए वो झूठ तो नहीं मारेंगे, हमारे तो हर बात पे झूठ है,
क्या जो हम टैक्स देंगे वो उनको मुल्क पर लगाएंगे, इधर लगाएंगे?
ज़रूर लगाएंगे, हर गरीब बंदे के ऊपर लगाएंगे वो।
भाई कह रहे हैं कि यहाँ की हुकूमत या के सियासतदानों को सौंप दो, वो ज़्यादा तरक्की करवाएंगे मुल्क को। क्या सही कह रहे हैं भाई?
कौन, इंडिया वाले? नहीं, इंडिया हमारा दुश्मन है, अज़ल से दुश्मन है। ये क्या बात हुई है ना?
देखो सियासत, मैं कारोबार की बात, सियासतदानों की बात कर रहा हूँ।
इंडिया तो इस्लाम का दुश्मन है, पाकिस्तान का दुश्मन
देख देख
नहीं, बस कर दें, आपसे ज़्यादा वहाँ पर मुसलमान है और खुशहाल है।
उधर ही मुसलमान है, 1.5 करोड़ से
कि पाकिस्तान जो है ना उसको इंडिया के हवाले कर दिया जाए।
इन्होंने बोला है कि सियासत उनको दे दे।
एक मिनट, एक मिनट,
आप क्या पूछ रही हैं?
ये पूरे अनारकली बाज़ार में एक दुकान थी, H Karim Bakhsh and sons, जब पाकिस्तान बना था। आज पाकिस्तान की बदौलत जो है ना हम लोग सारे इसके मालिक हैं, हम नौकरियों में हैं, हम लोग जो अच्छी जॉब्स में हैं। परेशानियाँ तो होती हैं यार इंसान को जो है ना।
अपना बिजनेस है ना आपका।
हाँ जी, अपना बिजनेस है, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। क्राइसिस तो आते हैं मुल्कों के ऊपर, ये तो कोई बात नहीं कि हम जो है इंडिया जो है ना मुसलमान उधर जो उनका जीना हराम किया हुआ इंडिया ने, इंडिया वाले जो है दिन रात मुसलमानों को क्रश करते हैं
इधर से कम है। जितना जुल्म इधर हो रहा है ना हमारे लेडीज़ के साथ, हमारे औरतों के साथ, उससे कम है,
सुनिए अब उनकी बात,
जी।
इधर से कम है। हर घर घरों में पुलिस के छापे, औरतों के ऊपर तशद्दुद, इससे कम है उधर।
अब बताएं।
ऐसा बिल्कुल नहीं है जो।
मेरी बात सुने, ये जो निज़ाम है ना पाकिस्तान में चल रहा है, ये 1500।
अब पता नहीं ये कितनी बात मेरी सच हो सकती है या कितना है। ये जो भाई जो बातें कह रहा था ना, उसकी लैंग्वेज से मुझे लगा कि वो पठान है।
उसकी लैंग्वेज से मुझे लगा कि वो पठान है, क्योंकि ऐसी खरी खरी बात पठान ही करते हैं। हो सकता है मैं गलत हूं, अगर कोई पाकिस्तानी मेरा ये वीडियो देख रहा है तो क्या आप इस बात की तस्दीक कर सकते हैं क्या कि जो वो बंदा था वो पठान था और ये जो बाकी का दूसरा बंदा जो भाई साहब आए, भाई साहब तो नहीं चचा जान जो आए, वो पंजाबी हैं। मैंने फिर कहा, मैं क्यों कह रहा हूं, दोनों की बातों को तोलिए और दोनों की बातों को मोलिए, आपको समझ में आ जाएगा कि मैंने ये क्यों कहा।
MNA और 1500 MPA ये ख़त्म कराएं। ये तो कोई सोचता नहीं है, ना कोई चीफ जस्टिस सोचता है, ना कोई और सोचता है।
तो व्यूवर्स, अजानें हो रही थी, हमने प्रोग्राम को रोक दिया था, अब दोबारा से कंटिन्यू करते हैं। सर कह रहे थे कि वहाँ पर इतना तशद्दुद नहीं है जितना पाकिस्तान में है, तो आप क्या कहते हैं?
मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जो हमारा पाकिस्तान है, इसमें जो निज़ाम चल रहा है ना, ये जो जिसको जमहूरियत कहते हैं, ये गलत है। आप इसको ख़त्म करें। ये निज़ाम जो है ना, ये जो 1500 टीम बनाई हुई है, जो MNA MP, ये सारे इन्वेस्टर हैं। कोई बंदा पाकिस्तान का वो जुल्म ही कर रहे हैं ना।
नहीं, बात तो जुल्म भी हो रही थी।
ये क्या कर रहे हैं, ये क्या कर रहे हैं, जुल्म कर रहे हैं ना। 40 करोड़ रुपया दे के वो MNA बनता है, MPA बनता है, हैं? ये किधर किधर किसने इंसाफ करना है? ये सब झूठ बोलते हैं कि हम मुल्क की खातर आ रहे हैं, मुल्क की खातर काम कर रहे हैं, बैठे हैं सारे बैठ।
सर अब आप उनका सवाल सुने ना, उनका सवाल है,
मेरा सवाल ये, मेरा वो उन्होंने बोला था, आप बताएं।
सवाल ये है कि इंडिया के अंदर ज़्यादा जुल्म है या पाकिस्तान में? पाकिस्तान जो है ना, यहाँ छोटी मोटी तकलीफ़ें ज़रूर हैं, लेकिन इस तरह नहीं है। वहाँ तो मुसलमानों का जीना मोदी हुकूमत ने हराम किया हुआ है। वहाँ तशद्दुद जो है ना, उसका आप सोच भी नहीं सकते जितना तशद्दुद वो मुसलमानों पे कर रहे हैं। मुसलमानों की मुआशी हालत उधर बिल्कुल जो है ना ज़ीरो है।
कायदे आज़म की अपनी नवासी नवासी वहाँ पर है, बहुत बड़ी उनकी वहाँ पर कंपनी है। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की बात कर रही हूँ। इसके अलावा APJ Abdul Kalam तो वहाँ के प्रेसिडेंट रह चुके हैं। सानिया मिर्ज़ा वहाँ की फाइटर पायलट है। आपको किस ओहदे पर वहाँ पर मुसलमान बैठे हुए नजर नहीं आते?
सानिया मिर्जा नहीं नहीं, अब गलत बोल गई, सानिया मिर्जा टेनिस प्लेयर हैं जिन्होंने पाकिस्तानी शोएब मलिक से शादी की। सानिया मिर्जा फाइटर पायलट नहीं है। <laughs>
इरफान पठान, इरफान पठान अभी पाकिस्तान हारा ना अफगानिस्तान के साथ मिलकर उन्होंने ढोल धमाके पर डांस किया।
इससे ज़्यादा है ज़हीर खान।
लो भाई, ये डिप्राइव्ड है वो।
जो जाफरी साहब थे इंडिया के MPA थे, कई दफ़ा MPA रह चुके हैं, उनके घर को आग लगाई और उन्होंने जब तक वो उनका हजूम ने घेराव किया हुआ था, उधर अभी मैच हुआ था तो एक आदमी ने कहा पाकिस्तान जिंदाबाद, उन्होंने वो पुलिस वाला आ गया, उसने कहा पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा नहीं लगा सकते।
हम करते हैं तालीम के बारे में, आपने पूछा था सियासतदानों के बारे में, उनकी सियासतदानों ने अपने बच्चों का अपनी इंडिया की आवाम के ऊपर तालीम के ऊपर जोर लगाया।
ये बात तो सच है।
हमारी सियासतदानों ने कौन सी बच्चों के ऊपर तालीम पर जोर लगाया, मुझे ये बताएं।
कितने बच्चे इस वक्त फारिग हो चुके हैं पाकिस्तान के अंदर, कहीं स्कूलें बंद है। मुझे ये बताएं क्या किया उन लोगों ने?
सर इस वक्त हमें आपको पता है सऊदीया की मैं रिपोर्ट पढ़ी थी, उन्होंने सबसे ज़्यादा फांसी पाकिस्तानियों को लगाई है। दुबई ने 24 शहरों को वीज़ा देने से मना किया है। तो हमें वीज़ा फ्री एंट्री क्यों नहीं मिल रही कहीं पर भी, बल्कि बैन क्यों लग रहा है? रिसेंटली मैं खबर पढ़ी थी कि
बैन इसलिए कर रहा है जो लग रहा है पाकिस्तानी लोग वहाँ जाके फ्रॉड करते हैं, जो उन इस वजह से जो हम लोग जो है ना, हमारी जो कौम है बहसीत मजमूई वो करप्ट हो चुकी है, ठीक है। तो हमारे जो अमाल हैं इस वजह से अपने हमारे इस्लामी मुल्क जो वो भी हमारे ख़िलाफ़ हो चुके हैं। तो जब हम इंसान अच्छे बनेंगे, अभी देखिए इधर दुकानदार इन्होंने अपनी जगह जो है ना कि पार्क ना गाड़ी करे, इन्होंने आगे किसी ने मोटरसाइकिल खड़ा किया हुआ, हम लोग खुद जो है कानून को नहीं मानते जो है ना, ठीक है।
को
जो इतना जितना हमें इस्लाम जो है वो सूट होता है उतना बस हम हज़म करते हैं, बाकी सारी चीज़ें जो है ना।
आप मानते हैं इनकी बात?
मैं तो जो बात आपसे कह रहा हूँ ना, मेरा मौक़िफ़ जो है ना वो और है।
सही कह रहे हैं, ऐसे ही हमारे पाकिस्तान
मैं कहता हूँ ये पाकिस्तान को कंपेयर ना करें, पाकिस्तान के निज़ाम को बदलें,
और पाकिस्तान तो हमारी जान से भी प्यारे हैं, हम लोग
किसके साथ
पाकिस्तान को सही करें,
क्या करें,
कंपैरिजन करें पाकिस्तान का, आप बता दें।
कंपैरिजन ना करें। इसके जो निज़ाम है ना, ये जो जमहूरी निज़ाम जो है ना, ये ख़त्म करें।
वो कहते हैं ना क्लास में अगर एक ही बच्चा रहेगा तो वो कम्पीट किसके साथ करेगा, वो आगे बढ़ने की तलब कैसे करेगा?
अगर
जब दो चार बच्चे साथ उसके कंपटीशन पे आएंगे तो उस बच्चे को भी एहसास होगा मैं ऐसे तो आगे निकल रहे।
बात सुने ना यार,
मैडम बात सुने, हम किसी अच्छे बंदे को वोट तो देते नहीं हैं, हम
कंपटीशन नहीं होना,
क्या कंपटीशन?
वोट
कंपटीशन ना कराएं, इस निज़ाम को सही करें। ये निज़ाम जो है ना, जमहूरी निज़ाम जो ये गलत
जब हम वोट देते हैं करप्ट
सही हो जाएगा?
है।
बंदे को।
कैसे सही हो जाएगा निज़ाम? आप बताएं।
नहीं,
टैक्स हम देते हैं, बिजली बिल हम देते हैं, गैस बिल हम देते हैं।
निज़ाम तब सही होगा जब सही बंदे को वोट देंगे। जमात इस्लामी को कोई बंदा वोट देता है? कोई नहीं ना देता। ये कहते हैं कि सारे अच्छे हैं लेकिन वोट को नहीं देता। वोट हम देते हैं सिर्फ चोर को, डाकू को, बदमाश को, जो हमें थानों में चढ़ाते हैं।
अच्छा, मेरा बेसिकली वीज़ास पे था।
वोट इसलिए नहीं देते क्योंकि वो जानते हैं कि अगर जमात इस्लामी आ गई तो निमरा अहमद जितनी आज़ादी के साथ माइक हाथ में उठाकर घूम रही हैं और सवाल पूछ रही हैं, ये बंद हो जाएगा। आपके घर की बेटियों का बाहर निकलना बंद हो जाएगा। यकीन मानिए, पाकिस्तान वैसे ही तबाह बर्बाद हो रहा है, जमात इस्लामी के हाथ में आ गया ना, जो भी कुछ लोग जो सुलझे हुए होंगे वो जमात इस्लामी को नहीं लाएंगे। मैं भी चाहता हूं कि जमात इस्लामी के हाथों में आ जाए पाकिस्तान की सत्ता, क्योंकि मैं जानता हूं कि वो पाकिस्तान को जो कसर बची है ना, वो ताबूत में आखिरी कील जमात इस्लामी ठोक देंगे। एक बार ला कर दिखाइए भाई, मैं तो कहता हूं एक बार ला कर दिखाई तो सारे भ्रम टूट जाएंगे, सारे भ्रम टूट जाएंगे। लेकिन आप लोग इसलिए भी एक धड़ा इसलिए भी नहीं लाएगा क्योंकि इससे पोल भी खुल जाएगी आपकी। ये जो इस्लाम के नाम का चूरन आप लोग बेचते हैं और उसको अफीम बनाकर जो खिला के आपने वश में कर रखा है अपनी आवाम को, वो आवाम जाग जाएगी, और जब जाग जाएगी तो सारी पोल खुल जाएगी। फिर आपके पास कहने के लिए भी कुछ नहीं बचेगा कि हम अगर ऐसा करेंगे तो ऐसा होगा, क्योंकि आखिरी पत्ता भी आपका निपट जाएगा।
कि पाकिस्तानियों को अभी रिसेंटली तुर्की में एक हरासमेंट का केस सामने आया था, जिसके बाद उन्होंने बोला पाकिस्तानी को डिपोर्ट करना शुरू कर दिया था। अभी रिसेंटली मैं खबर पढ़ी थी कि श्रीलंका ने वीज़ा फ्री एंट्री अप्रूव कर दिया है। 57 अदर कंट्रीज़ ने भी वीज़ा फ्री एंट्री अप्रूव कर दिया इंडियंस के लिए। क्यों इतने लाडले क्यों है वो?
हम लोग
कोई नहीं है लाडले, कोई नहीं है। उनको पता है इधर के सियासतदान उधर जाके पैसे लगा लेंगे, कारोबार लगा लेंगे, इधर कोई नहीं लगाना। उनको पता इधर नहीं चलता, उधर जाके लगा ला, अपने कारोबार शुरू कर लेंगे। उधर चोर बाजारी तो उधर होती नहीं है, इधर हो गया तो चोर बाजारी है उनके लिए।
चोर बाजारी है,
बस यहाँ जुर्म की सज़ा नहीं मिलती किसी को, इस वजह से जो है ना हम लोग आदी हो चुके हैं। हर जो है ना जो गलत काम करता है वो छूट जाता है, सज़ा नहीं मिलती, फिर उसी तरह के बंदे बाहर भी जाते हैं।
ये जुल्म नहीं है,
मैं बताऊं, आप लोग सच नहीं बोलते और जो सच है उसको स्वीकार नहीं करते। सच यह है कि भारत में मुसलमानों पर कोई जुल्म नहीं हो रहा है। आपस की लड़ाइयां, दो समुदाय की लड़ाइयां, दो लोगों की लड़ाइयां हर जगह होती हैं। आपके यहां क्या शिया सुन्नी की लड़ाइयां नहीं होती है? क्या उसमें कत्ल नहीं हो रहे क्या? अगर ऐसा होता तो पिछले 8 साल में 4000 शियाओं का कत्ल किसने किया पाकिस्तान में, एक मुसलमान कंट्री होते हुए भी, इस्लामिक जमहूरिया और पाकिस्तान क्यों किया बताइए? इसको आप कैसे देखते हैं? मैं तो माइनॉरिटीज की बात ही नहीं करता, मैं तो मुसलमानों की बात कर रहा हूं। आए दिन आपके यहां मस्जिदों में ब्लास्ट होते हैं, कौन कर रहा है मुसलमानों पर जुल्म? कौन कर रहा है मस्जिदों में ब्लास्ट? आप मुझे एक बताइए कि भारत के मस्जिद में कोई ब्लास्ट हुआ हो। आप कह रहे हैं मुसलमानों पर जुल्म होता है। तो जब तक आप सच को स्वीकारेंगे नहीं कि नहीं यार ये बात सही है, लड़ाई झगड़े होते रहते हैं, छोटी मोटी चीजें होती रहती हैं, लेकिन जुल्म नहीं हो रहा है कि मुसलमानों को टारगेट करके जुल्म किया जा रहा है, लेकिन आप जबरन उसको झूठा प्रोपेगेंडा करके आप उसको मानने को तैयार नहीं। तो जब आप नहीं मानेंगे तो आपके साथ यही इंसाफ होगा। जब आप दूसरों के साथ इंसाफ नहीं करेंगे, इंसाफ वाली बात नहीं सोचेंगे, तो आपके साथ आपको कैसे यकीन है कि आपका ऊपर वाला आपके साथ इंसाफ कर देगा? नहीं करेगा इंसाफ।
कौन सा
ये जुल्म नहीं हो रहा मुसलमानों पर यहाँ पर?
नहीं तो हम खुद अपने हाथों से हम
हाँ, तो ये जुल्म नहीं है,
यहाँ पे
नहीं, वो जुल्म तो है, लेकिन ये जुल्म जो है ना हम खुद अपने ऊपर खुद कर रहे हैं।
ये जुल्म नहीं है सर, जुल्म तो कर रहे हैं ना।
तो हमारे जितने भी जो जज साहबान हैं, हमारे जो पुलिस ऑफिसर हैं।
मतलब मुसलमान अगर मुसलमान का कत्ल करे तो वो जुल्म नहीं माना जाएगा। मुसलमान अगर मुसलमान को परेशान करे, अच्छा ठीक है भाई आपस की भाईबंदी वाली बात है, मुसलमान अगर मुसलमान को मारपीट करने लगे, अच्छा कोई बात नहीं यार आपस की बात है। लेकिन अगर एक हिंदू और एक मुसलमान में भारत में लड़ाई हो जाती है और मान लीजिए कि वहां पर मुसलमान पिट जाता है तो जी ये जुल्म है। लेकिन फिर एक लड़ाई एक और हिंदू और मुसलमान में होती है, वहां पर मुसलमान हिंदू को पीट देता है, वो जुल्म नहीं है जी, वो तो परेशान कर रहे थे इसलिए उन्होंने बदले में आके कार्रवाई की, वो इतना परेशान हो गया था कि उसको मारना पड़ा। गड़बड़ी सोच में, इसलिए आपके साथ ऐसा हो रहा है, इसलिए 76 साल से आपकी हालत ऐसी है। सच को स्वीकारिए।
आपके साथ आपने जो किया उसको आप एक अलग चश्मे से देखते हैं, वही काम अगर भारत में होता है उसको आप अलग चश्मे से देखते हैं। जब तक इन दोनों घटनाओं को आप एक चश्मे से नहीं देखेंगे तब तक आपका भला नहीं हो सकता। आप परेशानी में ही जिएंगे, परेशान होते रहेंगे, मुसीबत झेलते रहेंगे, यकीन मानिए।
जुर्मों को सजाएं दिलवाएं ताकि एक मुआशरा अच्छे तरीके से वो चल सके। ठीक है, बस अभी जो है ना हम खुदा हाफिज़ कहते हैं।
अच्छा सर, आप क्या कहते हैं,
मैं तो ये कह रहा हूँ कि हमारा जो पाकिस्तान, हमारी जो
क्या भारत में इतने क्राइम्स हैं जितने पाकिस्तान में?
मैं आपको बताऊँ, ये पिछले 16 महीनों में जितने इधर हुए ना लेडीज़ के साथ, औरतों के साथ, जगह जगहों में, घर घरों में, मैं तो कह रहा हूँ खुदा की कसम क़यामत की रात है ये। कभी कहते हैं PTI के ऊपर, औरतों के ऊपर तशद्दुद, कोई कह रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर, कोई कहते हैं किसी नून लीग के ऊपर। ये लेडीज़ के साथ नहीं होना चाहिए बस,
तो क्या ऐसा होता है भारत में?
जैसा कभी भी नहीं होगा, नहीं नहीं होगा ऐसे।
ऐसा कभी भी नहीं होता। क्यों? हम तो कहते हैं वहाँ बड़ा जुल्म है।
उधर ऐसा होगा कानून के तौर पर, उन्होंने कानून के तौर पर पकड़े जाएंगे, FIR के तौर पर पकड़े जाएंगे। इधर तो बगैर पूछने से घुस जाते हैं घरों में। ये मुसलमानों का काम है। 16 महीनों के अंदर उन्होंने तबाही मचा दिया हमारे पाकिस्तान में।
इस पर मैं ये कहूँगा कि मोदी एक ताकतवर है, तो ताकतवर से ही बंदे ने हेल्प लेनी होती है।
अच्छा, कैसे ताकतवर है? हम तो कहते हैं कि मोदी ने कोई काम नहीं किया, हम तो कहते हैं कि मोदी ने फहाशी।
भाई जब से मोदी आया है, मोदी ने अपना सिस्टम ही लहदा कर दिया है, कौमों को लहदा लहदा कर दिया है।
क्या इरादा
अगर आप क्रिश्चियन हैं,
किया? मैं तो मुस्लिम हूँ।
मैं मुसलमान हूँ, मैं आपको अच्छा नहीं समझता, आप मुझे अच्छा नहीं समझते। मोदी ने ये काम तो किया है ना, हिंदू मुस्लिम को। मेरी बात सुने, जब पाकिस्तान बना था, आज जब
चचा को समझ नहीं आ रही है। मैं चचा से एक बात पूछना चाहूंगा कि अगर इतना सोसाइटीज को बांट दिया है तो फिर एज ए नेशन हम ग्रो क्यों कर रहे हैं? एज ए नेशन हम ग्रो क्यों कर रहे हैं? हाथ की ये 5 उंगलियां हैं, अगर सब अपना अलग अलग काम करने लगे तो ये हाथ किसी काम का नहीं रह जाएगा। इस हाथ से मैं कोई काम नहीं ले पाऊंगा। मैं कोई चीज उठाने जाऊंगा तो एक उंगली इधर जाएगी, एक उंगली उधर जाएगी, वो ग्रिप बनेगी नहीं। और आप कह रहे हैं कि वैसे ही ये जितने भी हमारी कम्युनिटीज हैं, जितने भी लोग यहाँ पे रह रहे हैं, अलग अलग धर्मों के लोग रह रहे हैं, वो एक साथ काम कर रहे हैं, तब जाकर ये देश ग्रो कर रहा है। और आप कहते हैं कि अलग अलग कर दिया है। <laughs>
मरम आते हैं उस वक्त बैनर लग जाते हैं, पोस्टर लग जाते हैं, फ्लेक्सें लग जाती हैं कि शिया सुन्नी भाई भाई। जब पाकिस्तान बन रहा था उस वक्त तो किसी ने नहीं ये कहा कि हिंदू मुस्लिम भाई भाई। हर बंदे ने आग लगाई, हर बंदे ने आग लगाई, हिंदू मुस्लिम भाई भाई नहीं कहा, गर्दनें उतारी।
ये एक चल रहा है सिस्टम ऐसे ही है।
क्या बात की है आपने।
पहले तो पाकिस्तान देखे, पाकिस्तान इस वक्त अपने पाँव पे खड़ा नहीं है। करोड़ों रुपया या अरबों रुपया खर्च करना
पार्टीशन में किसकी गलती थी
किसकी गलती थी? ये आप फारिग टाइम पे आए फिर बताऊंगा। ये नहीं, लंबा चौड़ा मसला है।
अभी बताए ना। पार्टीशन
नहीं, आप जो सवाल पूछ रही है ना,
क्या वाकई तब हिंदू मुस्लिम तसादुम चल रहा था जिसकी वजह से पार्टीशन हुई?
ये बड़ा लंबा मसला है। आप इस मसले पे किसी वक्त फिर आए, फिर आपको बताऊंगा।
अच्छा, इंडिया हमसे स्ट्रॉन्ग है या नहीं?
नहीं, स्ट्रॉन्ग है।
अच्छा, क्यों?
अब ये भी मैं बताऊंगा।
हाँ,
जब तो आपके अंदर इंसानियत होगी, आप मेहनत करेंगे तो स्ट्रॉन्ग होंगे ही ना।
मगर हम तो कहते हैं उनके मुल्क में गुर्बत बहुत है।
नहीं गुर्बत है ना, अवाम भी तो देखे ना वहाँ पे। भाई मेरी बात सुने, हिंदुस्तान पाकिस्तान या इससे हटके जो मुल्क है, इससे हटके जो रियासतें हैं, जिसके पास 22 करोड़ 32 करोड़ 30 करोड़ अवाम है या इससे ज़्यादा है, उनको तो एटम बम बनाना ही नहीं चाहिए। अवाम ही एटम बम है। हिंदुस्तान को क्या ज़रूरत है पाकिस्तान पे एटम बम मारने की? या पाकिस्तान को क्या, ये खुद ही एटम बम है, खुद ही मर जाएंगे जब भूख से मरेंगे।
तो क्या वहाँ के लोग भूख से मर रहे हैं?
भी वहाँ पे काफ़ी चेंजिंग आ चुकी है, कुछ मर भी रहे हैं, 1.25 अरब अवाम है,
इतने साल हो गए हैं पार्टीशन को, हम लोग अलग हुए थे उनसे, फिर आज वो लोग कहाँ हैं और हम लोग कहाँ हैं? उनके लिए वीज़ा फ्री एंट्री, वीज़े के बगैर एंट्री, और हमारे लिए रिस्ट्रिक्शंस क्यों?
हमारे से आगे निकल रहे हैं। वहाँ पे कुछ ईमानदारी है, इतनी नहीं है जितनी होनी चाहिए, लेकिन कुछ है। मैं जद्दे गया था, सऊदी अरब, जद्दा शहर में मैं गया, वहाँ पे मैंने 8 महीने गुजारे, 8 माह। वहाँ पे मैंने देखा कि लोग क्या कर रहे हैं। पाकिस्तानी को सऊदी जो है ना, कितनी इज्जत है पाकिस्तानी की वहाँ पे।
क्या इज्जत है?
पाकिस्तानी की ये इज्जत थी उन <clears throat> 89 में कि पाकिस्तानी किसी सऊदी के पास जाता है, वो जाके कहता है या शेख शुगल फी, वो कहता है इनता पाकिस्तानी, वो कहता है आईवा, वो कहता ला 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 माफी शुगल कुल्लो पाकिस्तानी हरामी यला इमशी रो।
अब इसका मतलब भी बता दे।
ਮੈਂ ਨਾਲ ਤਰਜਮਾ ਵੀ ਤੇ ਕਰ ਰਿਹਾ ਨਾ, ਨਾਲ ਤਰਜਮਾ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ कि पाकिस्तानी ਨੂੰ ਕੀ कह रहा है। अच्छा, वहाँ पे जो टेलर की दुकान थी, टेलर की दुकान पे आप लेडीज़ हैं, आप ने ਕੱਪੜੇ ਸਿਲਾਣੇ ਹੈ, ਪੰਜਾਬੀ ਜਾਇ ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਮੈਨੂੰ, ਤੁਸੀਂ ਕੱਪੜੇ ਸਿਲਾਣੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ।
अच्छा, हाँ,
ਟੇਲਰ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੈਲਮੇ ਦੀ ਟਿਕਟ ਲਈ ਦੀ ਏ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾ ਕੇ ਟਿਕਟ ਲੈਣੀ ਹੈ। ਅੰਦਰ ਉਹ ਮੇਸ਼ ਦੇਣਾ ਆਪਣਾ ਪੁਰਾਣਾ ਤੁਸੀਂ, ਹੈ ਜੀ, ਆਪਣਾ ਮੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ।
ऐसा क्यों?
ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕਿਉਂ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਮੇਸ਼ ਦੇਣ ਗਈ ਅੰਦਰ, ਉਹਨੂੰ ਹੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਭਜਾ ਕੇ ਲੈ ਆਇਆ।
सर मेरे पास ना अल्फाज खत्म हो गए कि मैं आपको आगे से जवाब क्या।
ਬਸ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੋਲੋ, ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸਵੇਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਬਣਾ ਦਿਓ, ਮੈਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਮੈਚ ਗੇਂਦ ਬੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਏਗਾ, ਨਾਮੋ ਨਿਸ਼ਾਨ ਮਿਟਾ ਦਿਆਂਗਾ।
अच्छा, क्यों? क्यों?
ਜਾਂ ਇਹ ਕੈਮਰਾ ਮਾਰਨਾ ਜੀ ਇੱਧਰ, ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਇਹ ਕੈਮਰਾ ਮਾਰਨਾ ਮਾਰਨਾ ਇੱਧਰ ਕੈਮਰਾ।
कैमरा मारिएगा इधर, कैमरामैन कैमरा मारिएगा इधर।
ਇਹ ਬੱਚੀ ਦੇਖੋ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਦੀ ਏ, ਗਰੀਬ ਏ, ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਛੱਤ ਨਹੀਂ ਸਿਰ ਦੀ ਹੈ, ਝੁੱਗੀ 'ਚ ਰਹਿੰਦੀ ਏ।
अच्छा,
ਅਰਬਾਂ ਰੁਪਈਆ ਉਧਰ ਲਾਉਣ ਦੀ ਬਜਾਏ ਇਹਨੂੰ ਛੱਤ ਦਿਓ ਹਾਂ ਸਿਰ ਦੀ, ਇਹਨੂੰ ਅੱਛੀ ਕੋਈ ਨੌਕਰੀ ਦਿਓ।
और क्या क्या चेंजिंग्स करेंगे आप?
ਹਾਂਜੀ,
और क्या क्या बदलाव करेंगे आप?
ਹੋਰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਹ ਮਜ਼ਹਬ 'ਚ ਬੜਾ ਸਿਸਟਮ ਬਣਿਆ,
अच्छा, मतलब
ਇਹ ਮੈਂ ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਮੇਰੇ ਵੱਸੋਂ ਬਾਹਰ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਫਜ਼ਲੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਬਹੁਤ ਤਗੜਾ ਹੈ। ਫਜ਼ਲੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਨੂੰ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਕਹਿ ਰਹੇ, ਦੇਖੋ
पाकिस्तान में साइंस और तालीम कहाँ आम करेंगे आप?
ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਕਿੰਨੀਆਂ ਤਗੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਕਿੱਡੇ ਕਿੱਡੇ ਵੱਡੇ ਬੋਲ ਬੋਲਦਾ ਸੀ। ਫਜ਼ਲੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਉਹ ਡੀਜ਼ਲ ਛੋੜੂੰਗਾ ਨਹੀਂ।
अच्छा, मुझे
ਇੱਕ ਮਿੰਟ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਦੀ ਨਕਲ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦੀ, ਛੋੜੂੰਗਾ ਨਹੀਂ। ਕੀ ਕੀਤਾ ਡੀਜ਼ਲ ਦਾ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੇ? ਡੀਜ਼ਲ ਫੇਰ ਬੈਠਾ। ਡੀਜ਼ਲ ਤਾਕਤਵਰ ਹੋਇਆ ਕਿ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਤਾਕਤਵਰ ਹੋਇਆ? ਖੁਦਾ ਹਾਫਿਜ਼।
तो व्यूवर्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको कुछ डिस्कस करना हो, काउंटर करना हो, सवाल पूछना हो, जवाब देना हो, कुछ अपनी नॉलेज शेयर करनी हो तो आप comment सेक्शन में बता सकते हैं। यहीं पर इस प्रोग्राम को एंड करती हूँ। फिर से मिलेंगे कल एक नई वीडियो के साथ। तब तक।
चलिए भाई दोस्तों, वीडियो खत्म हो गया, आपने देख लिया लोगों की बातें क्या थी, लोगों की सोच क्या है, लोगों की माइंडसेट क्या है पाकिस्तान के लोगों की। अच्छा देखिए, धीरे धीरे आप अगर पिछले 10-15 साल से गौर करेंगे तो हमने हर जगह अपनी स्थितियां सुधारी हैं। हमारी फॉरेन पॉलिसी में हमने बदलाव लेकर आए, थोड़ा अग्रेसिव किया। जो हमारे देश थे जिनसे हम कभी मिले नहीं थे, जिनको हमने साइड कर दिया था, हम उनसे अपने रिलेशंस को हमने दोबारा उनसे शुरू किया। आज इसका नतीजा ये है कि आज बहुत सारे देशों के साथ हमारे अच्छे रिश्ते हैं, पड़ोसियों के साथ हमारे, सिर्फ पाकिस्तान को छोड़ दें तो करीब करीब हर पड़ोसी के साथ हमारे अच्छे रिश्ते हैं। इनफैक्ट चाइना के साथ हमारा दबाव बढ़ रहा है, चाइना के साथ हमारी प्रॉब्लम्स बढ़ रही हैं, फिर भी अभी ठीक है, मतलब बुरा है लेकिन फिर भी एक लेवल पे आके देखें तो ठीक है, ट्रेड भी चल रही है, ये भी हो रहा है। लेकिन फिर मैं अपनी पुरानी बात को याद दिलाना चाहता हूँ कि लड़ाई तो होगी भारत और चीन के बीच, ये याद रखिएगा, लड़ाई होगी ज़रूर।
लड़ाई होनी तय है, बिना लड़ाई के समझौता होगा नहीं। दूसरी बात कि भारत की जो पोजीशन है वो लगातार दुनिया में क्यों बढ़ रही है, इसके पीछे कई वजहें हैं। जो सबसे बड़ी वजह है ना हमारी, वो है हमारी एडप्टेबिलिटी, वो है हमारी एडजस्टमेंट करने की पावर। हम कभी भी कहीं भी अग्रसर नहीं होते कि हमें ये चीज कब्जा कर लेनी है, हमें ये चीज छीन लेनी है, ये चीज हमें अपने हिसाब से मनमानी है। नहीं, हम भारतीय कभी ऐसा नहीं करते। हम भारतीय उस कम्युनिटी में जाकर शामिल हो जाते हैं और उस कम्युनिटी के हिसाब से भी काम करते हैं, उस कम्युनिटी को फायदा पहुंचाते हैं। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल मैं देता हूं अमेरिका का। अमेरिका में जो इंडियन कम्युनिटी है वो जिस संख्या में है, जिस परसेंटेज में है, उससे कहीं ज्यादा वो वापस कम्युनिटी को देती है। और ये मैं नहीं कहता, ये चर्चाएं अमेरिका में होती हैं। सुनिए,
This is according to the U.S. Census Bureau, where Indian Americans rank amongst other ethnic groups. If you look at this chart here, this is 2018, Indians all the way at the top at $120,000 income. Taiwanese is number two. They're ahead of them by nearly 25%, 24%. Chinese third, Japanese fourth, and it's Pakistani, Filipino, Indonesian, Korean, Cambodian, Hmong, and then Vietnamese. And look where white Americans are at $65,000. Indians make 55 more thousand dollars per year than white Americans.
तो ये मैंने आपको एग्जाम्पल दिया और ये ऐसा हर देश में होता है जहां पर इंडियन कम्युनिटी रहती है। इसीलिए हमारी छवि जो है उन देशों में अच्छी बनी। वहां के लोग इंडियंस को जानते हैं कि ये इंडियंस हैं, ये पंगे नहीं करेंगे, ये आप पर जबरन कोई चीज थोपेंगे नहीं, आपसे लड़ेंगे नहीं, आपके साथ मिलकर काम करेंगे, खुद भी आगे बढ़ेंगे और आपको भी आगे बढ़ाएंगे, आपके देश को आगे बढ़ाएंगे। बिना कुछ किए धरे आपके देश में हिस्सा नहीं मांगेंगे, आपको उससे ज्यादा करके देंगे जितना उनको मिल रहा है। तो ये हमने साबित किया है इतने सालों में, कई डिकेड्स में, और लोगों को अब दिख रहा है कि नहीं यार ये है, इसलिए लोगों का भरोसा बढ़ा है। हमारे ग्रो करने की वजह सबसे बड़ी यही है कि देश और दुनिया में लोगों ने हम पर भरोसा करना सीखा है, भरोसा बढ़ा है। वो हमें एज ए थ्रेट नहीं देखते, पाकिस्तानियों को एज ए थ्रेट देखते हैं। पाकिस्तानी आएंगे तो वो क्राइम करेंगे, लड़कियों को छेड़ेंगे, लव जिहाद करेंगे। अब बताइए, ग्रीस वहां भी लव जिहाद की चर्चा होती है और इसमें पाकिस्तानी शामिल है। आप सोचिए, इंडियन नहीं मिलेगा आपको ऐसा।
तो ये है बड़ी वजह लोगों का भरोसा हम पर करने की। और जब भरोसा बढ़ता है तो फिर लोग आपके लिए आते हैं। आज अगर इन्वेस्टमेंट्स आ रही हैं तो इस भरोसे पर आ रही हैं। उनको पता है कि भारत में पैसा डूबेगा नहीं, भारत में सेफ हैं हम, भारत में रिटर्न्स भी मिलेंगे, इसलिए होता है। बाकी आप बताएं, जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।